सो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? I hope you all are good और या फिर से आपका स्वागत है हमारे अपने चैनल NB Commerce hub में। दोस्तों, आज की वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं यूकेपीएससी Assistant Accountant और Auditor की Job Profile के बारे में। जैसे कि आप सबको पता है कि यूकेपीएससी Assistant Accountant and Auditor का एग्ज़ाम कंडक्ट हो चुका है और उसके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी हो चुके हैं, लेकिन अब बात आएगी कि जॉब कौन सी प्रेफर की जाए। ऑब्वियसली जिसकी रैंक अच्छी है उन लोगों के पास में अगर ट्रिपल सी सर्टिफिकेट अगर आपके पास में था तो आपके पास में दोनों ऑप्शन खुले हैं, whether you are going to choose Assistant Accountant और Auditor, तो ये आपकी प्रेफरेंस रहेगी। तो इस बारे में थोड़ा सा हम डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो के अंदर, ताकि आप लोगों को थोड़ा सा इसके अंदर आइडिया लग जाए कि कौन सी जॉब आपके हिसाब से ज़्यादा सही रहने वाली है, क्योंकि ये अलग-अलग जो कैंडिडेट हैं उन पर डिपेंड करता है कि उनको किस तरह के चैलेंजेस पसंद है या उनको किस तरह की जॉब पसंद है। किसी को डेस्क जॉब पसंद होती है, किसी को एक्सप्लोर करना पसंद होता है, किसी को ट्रैवल करना पसंद होता है, किसी को चैलेंजेस फेस करना पसंद होता है, तो किसी को कंजर्वेटिज्म अप्रोच फॉलो करना पसंद होता है। तो ये अपनी अपनी एक पसंद होती है, लेकिन इसके अंदर एक कंपैरिजन हम लोग देखेंगे कि इस जॉब के अंदर कितनी चीज़ें होती हैं। और इसके अलावा सैलरी की बात भी हम लोग करने वाले हैं कि इन हैंड सैलरी प्लस आपकी टोटल सैलरी कितनी लगभग बनने वाली है। ठीक है बात, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करेंगे। उससे पहले चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लें और अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक करना ना भूलें, अपने दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर करें, क्योंकि उन लोगों को पता चलना चाहिए, क्योंकि अभी आपके पास में एक से डेढ़ हफ्ते के अंदर प्रेफरेंस वाली विंडो आपके पास ओपन हो जाएगी। और उससे रिलेटेड मेरे पास बहुत सारी क्वेरीज आ रही थी, मैं बता नहीं सकता कितनी क्वेरीज मेरे पास आ रही थी। बहुत सारे लोगों को मैं रिप्लाई भी नहीं कर पाया कि डिपार्टमेंटल प्रेफरेंस पे वीडियो बनाइए। देखिए उसके लिए क्या है, बहुत सारा डेटा कलेक्ट करना पड़ रहा है, क्योंकि सारे बहुत सारे डिपार्टमेंट्स हैं, तो उतने सारे डिपार्टमेंट्स का एक्चुअल आपके पास में सिनेरियो पता होना चाहिए, उसके बाद ही वो वीडियो आती। तो मैं कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है, तो उसके लिए मैं अलग-अलग सोर्सेज से वो डेटा कलेक्ट कर रहा हूँ कि किस तरह का काम वहाँ पे है, कितना वर्कलोड है वगैरह सब कुछ, तो उसके बेसिस पे फिर यहाँ पे वीडियो बनेगी। खाली अगर मैं ऐसे ही वीडियो डाल दूंगा अपने मन से या फिर आपको उसके अंदर गलत इन्फॉर्मेशन देता हूँ तो वो सही नहीं है, इसलिए मैं वो वीडियो डाल भी नहीं रहा हूँ। अब इसके अंदर जो चीज़ें हैं वो मैं आपसे डिस्कस करता हूँ। चलिए स्टार्ट करते हैं। और सबसे पहले इसके अंदर बात करते हैं हम लोग सैलरी की। जैसे कि आप सबको पता है और एडवर्टाइजमेंट के अंदर भी आप लोगों ने देखा होगा कि साफ-साफ लिखा था कि इसके अंदर आपका जो ग्रेड पे बनने वाला है वो अट्ठाईस सौ का ग्रेड पे आपका बनेगा। किसके अंदर? Assistant Accountant and Auditor. आप सबको पता है ये Assistant Accountant और Auditor दोनों के लिए है, क्योंकि इसके अंदर ग्रेड पे आपका सेम है, दोनों पोस्ट के लिए आपका ग्रेड पे सेम है। तो अगर हम पे लेवल की बात करें तो ये आपका पे लेवल बनता है बावन सौ से बीस हजार दो सौ के बीच का ये पे लेवल है, पे नहीं है, पे लेवल है, राइट। और पे बैंड की बात करें, फर्स्ट है पे स्केल की बात करते हैं तो twenty nine thousand two hundred का पे स्केल इसके अंदर है।
अब ग्रेड पे आपका अट्ठाईस सौ का है, क्लियर बात। अलग अलग जो पोस्ट होती है उसके हिसाब से ग्रेड पे अलग अलग होता है, वो आपको पता होगा। अब बेसिक सैलरी आपकी कितनी बनेगी इसके अंदर, ये बनती है अप्रोक्सीमेटली twenty thousand, means twenty nine thousand two hundred की बेसिक है ये। बेसिक का मतलब आप सभी लोग जानते होंगे, सभी लोग कॉमर्स से बिलोंग करते हैं, आप सभी ने इनकम टैक्स भी पढ़ी होगी। तो उसके अंदर जो सैलरी बनती है उसके अंदर बेसिक सैलरी होती है, प्लस डीए होते हैं, प्लस अलाउंसेज होते हैं बहुत सारे, तो वो सारी चीज़ें मिला के फिर आपकी नेट सैलरी बनती है। तो बेसिक सैलरी इसके अंदर twenty nine thousand two hundred के अराउंड यहाँ पे बनने वाली है। और डीएनएस अलाउंस की बात करें तो ये महंगाई भत्ता है और ये बढ़ता रहता है हर साल, आपको पता है कुछ ना कुछ डीए यहाँ पे इंक्रीज करता है। तो अप्रोक्सीमेटली अभी के हिसाब से अगर सिनेरियो लेके चले तो eleven thousand ninety six rupees आपका बन सकता है इसके अंदर डीए। तो ये सिनेरियो आपका चेंज होगा क्योंकि आपको पता है सेंट्रल गवर्नमेंट का अलग यहाँ पे डीए के रेट चलते हैं, स्टेट गवर्नमेंट का अपना चलता है, और जो इंक्रीमेंट होता है वो भी सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉयज़ का अलग तरीके से होता है और स्टेट गवर्नमेंट के एम्प्लॉय का भी इंक्रीमेंट अलग तरीके से होता है, तो ये वेरी कर सकता है, राइट। और उसके अलावा इसके अंदर एचआरए आपको मिलेगा, एचआरए इसके अंदर प्रोवाइड होता है क्योंकि स्टेट गवर्नमेंट के जितने एम्प्लॉय हैं मैक्सिमम जगह पे एचआरए आपको मिलता है, तो seven thousand eight eighty four के अराउंड आपको इसके अंदर एचआरए भी मिलता है, ठीक है बात। तो एचआरए के रेट जो होते हैं ना वो प्रिस्क्राइब्ड रेट होते हैं, तो उस रेट के बेसिस पे ये कैलकुलेशन हुई है। यहाँ पे अलग अलग सिटी के हिसाब से एचआरए का जो अलग अलग रेट होता है, इसके अंदर तीन कैटेगरी बनती है, एक्स, वाई और जेड। जिस सिटी के अंदर आपको अलॉटमेंट हो रहा है, आपकी जॉब आपके अंदर है, तो वहां पे उस रेट से, जिस रेट से एचआरए का रेट होगा उस रेट से आपको एचआरए प्रोवाइड होगा। इसके अलावा अगर आप एचआरए लेते हैं तो ठीक है, नहीं तो फिर गवर्नमेंट के यहाँ पे आपको रूम्स भी मिलते हैं, गवर्नमेंट के जो क्वार्टर्स होते हैं तो वो भी आपको यहाँ पे प्रोवाइड होते हैं। बहुत सारे डिपार्टमेंट्स में होते हैं, जैसे सिंचाई विभाग के डिपार्टमेंट्स हैं, राइट, और पीडब्ल्यूडी के डिपार्टमेंट्स हैं, तो इन जगहों पे आपको क्या है क्वार्टर भी मिलते हैं, मतलब आपको रूम भी मिलते हैं रहने के लिए, डिपार्टमेंट की तरफ से ही वो आपको मिलते हैं, ठीक है बात। इसके अलावा ट्रैवलिंग अलाउंसेज आपको मिल जाएंगे, जैसे आप Assistant Accountant के अंदर है तो उसके अंदर ट्रैवल तो आपको ऑब्वियसली कम करना पड़ेगा, बट हाँ ट्रैवल तो होगा, कभी आपको इधर जाना पड़ेगा फील्ड में, कभी उधर, लेकिन उसके लिए आपको मिल जाएगा ट्रैवलिंग अलाउंस, मतलब जहाँ पे आप गाड़ी बुक करके जा रहे हैं या कहीं पे आप जा रहे हैं अपनी बाइक से, वहाँ पे आपको तेल का खर्चा मिल जाएगा। तो वो सारी चीज़ें टीए के अंदर होती है। टीए डीए भी आपको मिल जाता है। डीए का मतलब होता है डीए आपका डेली अलाउंस, राइट। यहाँ पे डीएनएस डीएनएस अलाउंस वाला ऊपर बात हो गई, ये है डेली अलाउंस और ट्रैवलिंग अलाउंस, तो ये दोनों चीज़ें भी आपको इसके अंदर प्रोवाइड होंगे एज पर your visit या ट्रेवल। तो ये चीज़ यहाँ पे क्लियर होती है, ठीक है बात। अब उसके अंदर अगर हम बात करते हैं, ये तो बात हुई हमारी अभी तक की एक ओवरऑल जो इसके अंदर प्रोफाइल है आपकी सैलरी की उसकी। अब बात करते हैं इसके अंदर की इन हैंड सैलरी कितनी बनेगी और नेट सैलरी आपकी कितनी बनती है, कितना आपका अमाउंट डिडक्ट होता है। देखिए यहाँ पे बात की जाएगी सबसे पहले बेसिक मैंने आपको बता दिया पहले twenty nine twenty nine thousand two hundred के आसपास आपके पहले यहाँ पे बेसिक बन रही है। तो बेसिक की बात तो ये हो गई, और उसके बाद डीए की बात भी मैंने आपसे कर ली है। डीए आपका इलेवन थाउज़ेंड के अराउंड आपका डीए बनता है। और एचआरए की बात करें तो अराउंड आपका seven thousand eight eighty four के अराउंड आपका एचआरए बनता है। ये जनरलाइज व्यू में मैं यहाँ पे लेके चल रहा हूँ, थोड़ा बहुत अमाउंट आपका वेरी करेगा, राइट। सिटी आपका थ्री कैटेगरी मैंने जो बताई है उसके अकॉर्डिंग आपको सिटी जो प्रोवाइड होती है उसके अकॉर्डिंग आपका होगा। और मैक्सिमम केसेस में अगर मैं बात करता हूँ कुमाऊं के अंदर जितने भी आपके हैं वो सारे के सारे आपके एक ही कैटेगरी के अंदर यहाँ पे आते हैं। उसके बाद टोटल यहाँ पे बात करते हैं तो forty eight thousand one hundred eighty के अराउंड ये आपकी टोटल सैलरी यहाँ पे बनती है। कितनी? Forty eight thousand one hundred eighty के अराउंड। अब ये थोड़ा बहुत इसके अंदर अमाउंट कम ज़्यादा हो सकता है क्योंकि जैसे जैसे आपका डीए बढ़ता है तो आपकी टोटल सैलरी भी इंक्रीज होती है, आप सभी को पता है। अब इसके अंदर डिडक्शंस क्या क्या होते हैं? डिडक्शंस इन द सेंस कि आपके सैलरी में से ये अमाउंट कटेगा और ये आपको रिटायरमेंट के बाद मिलेगा, या फिर बेसिकली जब भी आपका यहाँ पे जो अमाउंट है रियलाइज हो जाता है। तो पीएफ इसके अंदर कितना करता है? अराउंड आपका 3504 यानी कि साढ़े तीन हज़ार के अराउंड जो पीएफ है वो यहाँ पे डिडक्ट होता है। और एनपीएस में आपका अमाउंट जाता है 4029 रुपीज़ के अराउंड, यानी कि 4000 के आसपास एक लमसम अमाउंट आप यहाँ पे मान सकते हैं। टोटल डेबिट की बात करें यानी कि टोटल डिडक्शंस आपका होने वाला है साढ़े सात हज़ार के आसपास आपके अमाउंट में से जाएगा, मतलब नेट सैलरी में से जाएगा। और जिन लोगों को नहीं पता है नेट सैलरी हमें इन हैंड सैलरी नहीं होती है, नेट सैलरी में से कुछ अमाउंट जो है हमें डिडक्ट करनी पड़ती है। और कुछ केसेस में ये पीएफ और जो एनपीएस का अमाउंट होता है बेसिकली ये एम्प्लॉय पे डिपेंड करता है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे डिपार्टमेंट्स होते हैं, बहुत सारे ऐसे आपके अलग-अलग विभाग है जहाँ पे आपको प्रेफरेंस मिलती है कि आप कितना पीएफ कटवाना चाहते हैं या फिर कितना आप डिडक्ट करवाना चाहते हैं। आप चाहें तो ज़्यादा भी कर सकते हैं, लेकिन इनिशियल तो आपको करना पड़ता है। तो ये चीज़ यहाँ पे होती है। तो एक जनरलाइज व्यू में साढ़े सात हज़ार के आसपास में आपका यहाँ पे डिडक्शन मिले होगा आपकी सैलरी में से। तो इन हैंड सैलरी आपकी टोटल फोर्टी थाउजेंड के अराउंड यानी कि साढ़े चालीस हज़ार के आसपास में आपकी यहाँ पे बनती है। चालीस हज़ार पाँच सौ छः सौ के आसपास में आपकी यहाँ पे सैलरी इन हैंड आपको मिलती है। ये बात हो गई UKPSC assistant accountant and auditor की नेट सैलरी के बारे में और इन हैंड सैलरी के बारे में। तो आपको एक आइडिया लग गया होगा, इस तरीके से आप अपनी यहाँ पे मेंटल लेवल को सेट कर सकते हैं, अपनी मेंटलिटी को सेट कर सकते हैं। और उसके बाद अगर हम इसके थोड़ा इन डेप्थ जाएं, Job Profile की बात करें तो थोड़ा बहुत इसके बारे में बात कर लेते हैं। देखिए, Job Profile की बात की जाए तो Accountant के उसमें आपको पता ही है क्या होने वाला है। ऑफिस के अंदर आपकी डेस्क जॉब है पूरी की पूरी, और इसके अंदर जितने भी आपके, क्योंकि ये Assistant Accountant की पोस्ट है तो Assistant Accountant का सीधा सा मतलब होता है कि Accountant को आपको रिपोर्टिंग करनी है, उनकी हेल्प आपको करनी है। तो ये चीज़ इसके अंदर होगी। तो इसके अंदर स्टार्टिंग में आपको बहुत सारे जो चीज़ें हैं वो हैंडल करने को नहीं दी जाएंगी, छोटी-छोटी चीज़ें आप हैंडल करेंगे इसके अंदर, बहुत सारे बड़े-बड़े टास्क इसके अंदर नहीं दिए जाएंगे।
जैसे इसके अंदर है the first and the foremost responsibility assign to them is to assist a senior accountant. तो सीनियर Accountant को असिस्ट करना सबसे बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी इसके अंदर है। After that the Assistant Accountant is also required to join forces with the team for accounting projects. जैसे अकाउंटिंग के प्रोजेक्ट्स होते हैं, कहीं पे आपको डिपार्टमेंट में जाना पड़ता है, अकाउंटिंग करनी पड़ती है, तो उसके लिए टीम वर्क में आपको शामिल किया जाएगा। थर्ड है one of the job responsibility of Assistant Accountant is to process payment and invoice timely. तो ये सबसे बड़ा और सबसे मेन जो, अ, वो है फंक्शन है वो है यहाँ पे कि आपको डिफरेंट टाइप की जो सैलरीज बनती हैं या इनवॉइस हैं उनको मेंटेन करना है और उनको प्रोसेस करना होता है। इसके अलावा they also have to verify the financial statement and accounts. जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट है उनको कंप्लाई करना, उनको वेरीफाई करना, अकाउंट्स को वेरीफाई करना, ये काम भी आप पे होता है। Also have to prepare the profit and loss and balance sheet of accounts, यानी कि यहाँ पे जो फाइनल अकाउंट्स होते हैं वो भी बनाए जाते हैं और फाइनल अकाउंट पूरे के पूरे Assistant Accountant नहीं प्रिपेयर करता है, with the help of senior Accountant वो यहाँ पे चीज़ें प्रिपेयर की जाती हैं। And lastly have to prepare the VAT return and their yearly budget. VAT की जगह पे यहाँ पे जीएसटी भी आप अप्लाई कर सकते हैं, तो जीएसटी रिटर्न करना, फाइल करना, ये सारी चीज़ें भी होती है। और साथ में बजट प्रिपेयर करना, बजट प्रिपेयर करना भी कहीं ना कहीं Accountant का एक काम यहाँ पे होता है। ठीक है, तो ये एक तरीके का जो सिंप्लीफाइड फॉर्म है Job Profile का यूकेपीएससी Assistant Accountant के लिए, और ये यूकेपीएससी Assistant Accountant के लिए नहीं है, ये आपके सभी तरह के जितने भी, अ, स्टेट में Accountant होते हैं या Assistant Accountant होते हैं सभी के लिए सिमिलर यहाँ पे होती है ड्यूटीज़। कुछ ड्यूटीज जो होती है, कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी जो होती है वो वेरी करती है, बट ऑलमोस्ट आपकी सेम रहती है। इसके अलावा, अ, जो बेनिफिट्स की बात अगर हम लोग बात करते हैं इसके अंदर, ये तो Job Profile की बात हो गई, इसके अंदर सैलरी के अदर क्या-क्या बेनिफिट्स इसके अंदर मिलते हैं Assistant Accountant के अंदर या Auditor की पोस्ट के अंदर, तो हाउसिंग फैसिलिटी मिलती है गवर्नमेंट की तरफ से। इसके अलावा इसमें पटर्नल और मैटरनल लीव्स की आपको फैसिलिटी मिलती है, जैसे गवर्नमेंट एम्प्लॉय को होता है, स्टेट गवर्नमेंट के एम्प्लॉय पे जैसे जैसे एप्लीकेबल होता है उस तरीके से बेनिफिट आपको मिलेगा। मेडिकल फैसिलिटी मिलेगी which is considered one of the important perks. तो ये एक, अ, पर्क होता है यहाँ पे जो कि इंपॉर्टेंट चीज़ है कि मेडिकल फैसिलिटी मिलना। अब ये मेडिकल फैसिलिटी एक तो आपके सेल्फ के लिए मिलती है और एक आपका डिपेंडेंट के लिए मिलती है। जो आपके डिपेंडेंट होंगे, जैसे आपके कोई फैमिली मेंबर है जिनकी गवर्नमेंट जॉब नहीं है, तो अगर उनकी गवर्नमेंट जॉब है, जैसे आपके फादर हैं या फादर हैं या फिर मदर हैं और उनकी अपनी अगर गवर्नमेंट जॉब है तो फिर वो आपके डिपेंडेंट नहीं है। लेकिन अगर वो यहाँ पे कोई एग्रीकल्चर का काम कर रहे हैं या फिर कोई ऐसे बेरोजगार हैं या किसी तरह का कोई अपना काम नहीं कर रहे हैं, तो उस केस में वो आपके डिपेंडेंट हो जाते हैं, उसके लिए डिपेंडेबिलिटी कार्ड आपका बनता है। तो वो उस केस में मेडिकल फैसिलिटी आपको अपनी तो मिलेगी, साथ में आपको अपनी फैमिली प्लस आपके पेरेंट्स के भी मिलेगी। तो इसके अंदर है हेल्थ इंश्योरेंस होता है, ईयरली इंक्रीमेंट्स होते हैं। तो ये चीज़ आपको यहाँ पे इसके अदर जो आपके, अ, सैलरी प्रोफाइल हमने देखा था उसके अदर यहाँ पे मिलता है। ठीक, अब उसके बाद हम लोग बात करते हैं Auditor की, क्योंकि Accountant का तो आपको पता ही है, थोड़ा Auditor के बारे में डिस्कस करते हैं कि इनकी ड्यूटीज एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज क्या-क्या होती हैं।
सबसे पहले देखिए इसके अंदर जो टास्क होता है वो एडमिनिस्ट्रेशन का टास्क होता है Auditor के लिए। इसके अंदर क्या है, maintaining relevant payroll, leave and tour records including bill details for the employees. अब यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेशन का मतलब ऐसा है कि ये आपका ऑफिस का काम है। ऑफिस का काम ऐसा नहीं है कि Auditor में बिल्कुल नहीं होगा, Auditor हमेशा फील्ड में रहेगा ऐसा भी नहीं है। अभी मैं लास्ट में बात करूंगा एक कंपैरिजन की। तो यहाँ पे आपको कहीं ना कहीं टूर का रिकॉर्ड मेंटेन करना है, लीव वगैरह और पेरोल ये सब कुछ मेंटेन करना है, जो Accountant मेंटेन कर रहा है उसको वेरीफाई भी करना है। इम्प्लीमेंटिंग गाइडलाइंस और nominations for audits as per the direction of the head officer. जो आपके हेड ऑफिसर है उनके डायरेक्शन के अकॉर्डिंग जो भी ऑडिट होना है उसके गाइडलाइंस को आप यहाँ पे बनाएंगे या नॉमिनेशंस को तैयार करेंगे ऑडिट के लिए कि कहाँ पे ऑडिट किया जाना है, किस तरीके से ऑडिट करना है, कितना टाइम फ्रेम के अंदर उसको कंप्लीट करना है, कौन-कौन से सेक्शंस को ऑडिट करना है, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे प्रिपेयर करनी पड़ेंगी। Managing in house training and relevant audit related topics, किसी तरह का आपको ट्रेनिंग देनी है, Accountant को बुला के आपको ट्रेनिंग देनी है किसी तरह के, या उसके ऑडिट से रिलेटेड कोई टॉपिक को डिस्कस करना है, तो उसके अंदर भी आप यहाँ पे ये चीज़ भी मैनेज करने का काम करेंगे। उसके बाद प्लानिंग एंड एग्जीक्यूशन में भी इंपॉर्टेंट रोल होगा Auditor का, जिसके अंदर होगा presenting inspection report to the senior officials after careful scrutiny, क्योंकि स्क्रूटनी इसके अंदर सबसे इंपॉर्टेंट है। आपको पता है ऑडिट के अंदर स्क्रूटनी ही तो की जाती है, सारी चीज़ें चेक की जाती हैं, तो जो भी रिपोर्ट प्रिपेयर की जाएगी वो आपको सीनियर को अपने रिप्रेजेंट करनी पड़ेगी। Maintaining records of major and minor financial irregularities in audit software, किसी तरह के जो सॉफ्टवेयर अलग अलग डिपार्टमेंट्स में काम करें वहाँ पे जाके आपको चेक करना पड़ेगा whether the software is working well और नॉट। तो उस केस में अगर किसी तरह की उसके अंदर कोई प्रॉब्लम आती है तो फिर आप उसको रिपोर्ट करेंगे। Planning audit work for different type of the auditors across various ministries and departments, तो डिफरेंट टाइप के जो ऑडिट वर्क होते हैं उनको प्लान करना, ये भी काम यहाँ पे Auditor का रहेगा। उसके अलावा रिपोर्टिंग का काम भी होता है, ऐसा नहीं कि ऑडिट कर लिया बस बात खत्म हो गई, रिपोर्टिंग का काम भी इसके अंदर होता है। Preparing draft audit by examining the converting facts and figure, जो आपके फैक्ट्स एंड फिगर आप लेके आए हैं उनको आपको ड्राफ्ट भी करना पड़ेगा, बनाना भी पड़ेगा, अच्छे से तैयार भी करना पड़ेगा, क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में तैयार भी करना पड़ेगा, क्योंकि जो आप वहां से करके आए हैं ऑडिट किसी डिपार्टमेंट से करके आए हैं तो वो डेटा आपके पास में रॉ डेटा होता है, सारा का सारा रॉ डेटा आप लेके आएंगे वहां पे, फिर आप ऑफिस में आके उसकी रिपोर्टिंग करेंगे और उसको ड्राफ्ट करेंगे, ठीक है। उसके बाद है contacting field units and ensuring that they gather relevant information required for DM, यानी कि यहाँ पे बात है कि आप जो अथॉरिटी है, जो ऑडिट के लिए गई अथॉरिटी है, उसको भी कोऑर्डिनेट करने का काम कर सकते हैं। अगर आपको रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जाए तो ये वन ऑफ the responsibility हो सकती है कि सारे के सारे Auditor, ऐसा नहीं है कि फील्ड में ही भागे, कोई Auditor जो है वो आपका यहाँ पे कम्युनिकेट करने का काम भी करता है, तो कहीं ना कहीं ये एक जिम्मेदारी भी दी जा सकती है Auditor को रिपोर्टिंग के अंदर। अब ऐसे बहुत सारे डिपार्टमेंट हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट के ऐसे डिपार्टमेंट हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर जो भी यहाँ पे कैग की अगर हम लोग बात करते हैं ना, कैग के अंदर तो controller and Auditor General of India, तो इसके अंदर जितनी भी अपॉइंटमेंट होती है, जैसे S S C C G L से होती है या अदर मीन से होती है, तो वहाँ पे बहुत सारे ऐसे Auditor हैं जो ऑफिस का काम करते हैं। ऑफिस का काम मतलब उनका काम सिर्फ रिपोर्टिंग का रहता है और कोऑर्डिनेशन का रहता है, कम्युनिकेट करने का रहता है और ड्राफ्टिंग का रहता है। तो ये ऐसी जॉब भी है। तो ये डिपार्टमेंट डिपार्टमेंट वेरी करता है कि वहाँ पे कितनी वैकेंसी है, कितना मैनफोर्स रिक्वायर्ड है और कितनी अवेलेबिलिटी है, तो उस बेस पे ये काम होता है।
उसके बाद बात आती है पोस्ट एंड टेलीकम्युनिकेशन। तो इसके अंदर reviewing bills for the postal unit employees, जो आपके यूनिट एम्प्लॉयज़ हैं उनके बिल्स वगैरह को रिव्यू आप करेंगे। Identifying discrepancies and issues within memos and communication channel, किसी तरह के बिल्स के अंदर आपको डिस्क्रिमिनेशन दिखता है या डिस्क्रिपेंसीज दिखती है, उसके अंदर गलतियां दिखती हैं, कोई बिल गलत लग गया है, किसी तरह के आपके अमाउंट्स के अंदर हेरफेर है, किसी बिल का सीरियल नंबर गलत है, तो वो सारी चीज़ें भी आप चेक करेंगे। क्योंकि जिसके अंदर आपके टू रजिस्टर जैसे मेंटेन होता है तो उसके अंदर प्रॉपर डेट वाइज आपकी चीज़ें होती हैं, किस दिन कितना किलोमीटर आपकी बाइक चली है या आपकी गाड़ी चली है, उस पर आपका कितना तेल यहाँ पर लगा, कितना पेट्रोल आपका लगा, वो सारी चीज़ें। तो अगर वो उनको चेक करना है तो उसके अंदर वो चीज़ें सही ऑर्डर में होनी चाहिए, सही तरीके से होनी चाहिए। इसी तरीके से और भी वेरिएबल्स हैं, और भी चीज़ें हैं जो चीज़ें यहाँ पे रिव्यू की जाएंगी। तो यहाँ पे ये जो फंक्शन होता है पोस्ट एंड टेली कम्युनिकेशन का होता है। तो ये एक तरीके का क्या है, एक ओवरऑल जो ड्यूटीज़ होती हैं वो यहाँ पे Auditor की होती हैं। तो इन चीज़ों से आप समझ सकते हैं कि Auditor क्या, Auditor का जो पोस्ट है वो थोड़ा सा Assistant Accountant की अपेक्षा थोड़ा सा हाई हो जाता है, क्योंकि ड्यूटीज़ भी इसके अंदर ज़्यादा है, रिस्पॉन्सिबिलिटी भी ज़्यादा है। और इसके अलावा एक फाइनल कंपैरिजन की अगर मैं बात करता हूँ कि किसके अंदर किस तरह की चीज़ें होंगी, तो सीधी सी बात है, इसके अंदर अगर हम सबसे पहले Auditor की बात कर, Accountant की बात करते हैं, तो Accountant के अंदर आपकी डेस्क जॉब है। डेस्क जॉब का मतलब क्या हो गया कि एक जगह पे आप बैठे रहेंगे और आप जब तक आपका ट्रांसफर नहीं होना, मतलब एक ही जगह पे आप जॉब करेंगे। नाइन टू फाइव की जॉब जिसे चाहिए तो वो लोग Assistant Accountant में जा सकते हैं, जहाँ पे ऑफिस का ही आपका ज़्यादातर काम रहता है, जहाँ पे आपके बिल बाउंसिंग वगैरह सब कुछ, पेरोल वगैरह, सैलरी एंड ऑल, ये सारी चीज़ें बनती हैं। तो वही जीएसटी फाइल करना, ये सब चीज़ें यहाँ पे रहती हैं। इसके अलावा आपका यहाँ पे जो मनी को, यानी कि मनी को आप यहाँ पे वो तो करेंगे, हैंडल तो करेंगे ही, जो आपका कैश होगा कैश को तो हैंडल करेंगे ही, साथ में आपको यहाँ पे स्टॉक भी हैंडल करना पड़ेगा Assistant Accountant के अंदर, क्योंकि स्टॉक भी कहीं ना कहीं मेंटेन किया जाता है। तो ये सारी चीज़ें भी यहाँ पे होती हैं। और इसके अलावा अगर हम Auditor की बात करते हैं तो Auditor के अंदर आपका ज़्यादातर फील्ड वर्क इसके अंदर होगा। फील्ड वर्क का मतलब क्या कि ऑडिट करने के लिए आपको जाना पड़ेगा डिपार्टमेंट्स में, क्योंकि आपका जहाँ ऑफिस होगा, जहाँ पे हेड ऑफिस में आप लोग बैठेंगे, तो वहाँ से दूसरी जगह पे ऑडिट के लिए जाना पड़ेगा। तो उसके लिए मोस्ट ऑफ the time आपको फील्ड वर्क इसके अंदर होगा। अब ऐसा नहीं है कि हमेशा ही फील्ड वर्क होगा, जैसे आपका तीस दिन का टाइम है, एक महीने का टाइम है, तो उसके अंदर अप्रोक्सीमेटली आपका दस से पंद्रह दिन या पंद्रह से बीस दिन के आसपास में फील्ड वर्क हो सकता है। बाकी आप रिपोर्टिंग भी करेंगे, ऐसा नहीं है कि फील्ड वर्क ही आपका पूरा होगा, इसके अंदर रिपोर्टिंग भी करेंगे, ड्राफ्टिंग भी करेंगे, बाकी चीज़ों को कंप्लाई भी करेंगे। तो ये सारी चीज़ें इसके अंदर होती हैं। तो ये ऑडिट की जो पूरी टीम है वो यहाँ पे बनती है, वो ऑडिट की पूरी टीम जाएगी, उसके अंदर आपके सीनियर्स होंगे, आप होंगे, सारी चीज़ें इसके अंदर होंगे। ऐसा नहीं है कि कोई बंदा अकेले ही चले जाएगा पूरा डिपार्टमेंट का ऑडिट करने के लिए, ऐसा नहीं है। हाँ, बाद में अगर आप एक बार ऑडिट करने के लिए पूरी टीम चलेगी, बाद में रिकॉर्ड को एक तरीके से आप कंप्लाई करने के लिए या फिर रिकॉर्ड को वेरीफाई करने के लिए आप अकेले भी भेजे जा सकते हैं, या वो चीज़ें बात की बात है। तो ये डिपेंड करता है कि डिपार्टमेंट आपका किस तरीके का है।
और इसके अलावा आपके सीनियर की जो भूमिका है वो यहाँ पे कैसी है, मतलब आपके सीनियर किस तरीके के हैं वो भी यहाँ पे बहुत ज़्यादा मैटर करता है Accountant और Auditor दोनों की पोस्ट के लिए। तो अगर वर्कलोड की बात हम लोग करते हैं इसके अंदर, तो वर्कलोड तो दोनों में बराबर है लगभग, क्योंकि इसके अंदर अगर हम वर्कलोड के अंदर देखें तो ऑफिस का जो वर्क है वो यहाँ पे क्या है, Assistant Accountant का ज़्यादा रहेगा और फील्ड वर्क रहेगा Auditor का इसके अंदर ज़्यादा रहेगा। और बहुत सारे ऐसे डिपार्टमेंट हैं जिसके अंदर ऑडिटिंग काफ़ी टाइम से नहीं हुई होती है। जैसे कुछ जो ऑलरेडी Auditor हैं एसएससी सीजीएल के अंदर या कुछ Auditor हैं जिनसे मैंने जानकारी ली है, तो उसके अंदर क्या है कि Auditor की जो पोस्ट होती है उसके अंदर थोड़ा चैलेंजिंग भी होती है, क्योंकि जहाँ पे आपके 10 से 15 साल से या कहीं पे ऐसे बहुत ज़्यादा इंटेंस जो ऑडिट है वो नहीं हुआ, तो रिकॉर्ड्स को ढूँढने में और बहुत सारी चीज़ों में बहुत ज़्यादा यहाँ पे क्या है टेंशन वाला काम भी रहता है Auditor के अंदर। लेकिन ऐसा है कि पूरी टीम रहती है तो वो चीज़ें हो जाती हैं ईजिली। लेकिन हाँ, वर्कलोड तो उसके अंदर भी रहेगा, ऐसा नहीं है Auditor के अंदर फ्री माइंड होकर या सारी चीज़ें करके आप कर लाएंगे। पूरे के पूरे जो चीज़ें होती है डिपेंड करती हैं आपके टीम पे किस तरीके के बंदे हैं जो काम करने वाले हैं, तो वो उस चीज़ पे डिपेंड करता है। लेकिन वर्कलोड, ऑफिस वाला वर्कलोड Accountant के अंदर है और फील्ड वर्क वाला वर्कलोड Auditor के अंदर है। अब जिसको वो डेस्क जॉब पसंद है तो वो Assistant Accountant के लिए जा सकते हैं, जहाँ पे जिनको एक स्टेबिलिटी चाहिए या जिनको एक रूटीन चाहिए पर डे का, जिनको एक जो प्रॉपर नाइन टू फाइव वाली जॉब का सीक्वेंस होता है वो चाहिए, तो वो Assistant Accountant में जा सकते हैं। लेकिन जिनको नई नई जगहों पे घूमना पसंद है या एक्सप्लोर करना पसंद है या फिर नई नई चैलेंजेस को फेस करना, ये सारी चीज़ें पसंद है, तो वो Auditor के लिए यहाँ पे जा सकते हैं, ठीक। और अगर हम लोग बात करते हैं पोस्ट वाइज प्रेस्टीज की कि किसके अंदर ज़्यादा इज्जत है या ये सब चीज़ें, तो आपको पता ही होगा कि अगर Auditor बहुत जगह जा रहा है तो उनकी जो एक तरीके का कम्युनिकेशन है वो स्किल यहाँ पे अच्छा बन जाता है। लोग अलग अलग तरीके के लोग मिलते हैं, उनसे पब्लिक डीलिंग का काम यहाँ पे होता है। इस तरीके की चीज़ें Auditor के अंदर होती हैं। लेकिन Accountant के अंदर ये चीज़ें नहीं होती, क्योंकि आपको अल्टीमेटली किसको यहाँ पे रिपोर्टिंग करनी है, अपने सीनियर को रिपोर्टिंग करनी है, काम सीनियर से लेना है, रिपोर्टिंग उनको करनी है, डिपार्टमेंट का ही अंदर ही काम करना है। तो पब्लिक डीलिंग का ज़्यादा काम Assistant Accountant के अंदर नहीं है। तो पब्लिक डीलिंग और ये सारी चीज़ें, स्किल को अगर आप इंप्रूव करना चाहते हैं, कम्युनिकेशन स्किल को इंप्रूव करना चाहते हैं, डीलिंग स्किल को इंप्रूव करना चाह रहे हैं, पर्सनैलिटी को इंप्रूव करना चाह रहे हैं, तो उसके लिए कहीं ना कहीं आपको पब्लिक से जुड़ना पड़ता है, लोगों से जुड़ना पड़ता है जो आउटसाइडर होते हैं। तो इसमें Auditor का काम रहता है ये चीज़। तो ये दोनों चीज़ें अपने आप में अच्छी पोस्टें हैं Assistant Accountant Auditor की, और ग्रेड पे दोनों का सेम ही है और सैलरी भी दोनों की सेम होगी, बट इसके अंदर अलाउंसेस थोड़े ज़्यादा हो जाएंगे Auditor के अंदर। जैसे फील्ड वर्क ज़्यादा है तो ऑब्वियसली इसके अंदर आपको टी ए डी ए ज़्यादा मिलेगा और इसके अलावा थोड़े बहुत और अलाउंसेस एक्स्ट्रा इसके अंदर मिलेंगे, बट जो सैलरी बेस है वो दोनों का यहाँ पे सेम ही है। तो जिस तरीके की आपकी प्रेफरेंस रहेगी उस तरीके से आप उसको चूज कर सकते हैं। तो प्रेफरेंस की विंडो कुछ टाइम बाद इसके अंदर ओपन होगी, उसके अंदर डिपार्टमेंटल प्रेफरेंस पूछी जाएगी और इसके अलावा Auditor plus Assistant Accountant दोनों में से चूज करने को बोला जाएगा। जो ट्रिपल सी वाले हैं प्लस जिनका रिटर्न है क्वालिफाई है, जिन्होंने अभी डीबी करवा लिया है, तो वो लोग यहाँ पे दोनों चीज़ों को चूज करने के लिए ओपन रहेंगे। और जहाँ तक प्रोबेबिलिटी इसके अंदर है Auditor के अंदर, तो टाइपिंग के लिए कहीं पे मेंशन नहीं किया गया है। एडवर्टाइजमेंट के अंदर टाइपिंग के लिए इसके अंदर मेंशन नहीं किया गया है, तो, अ, अकॉर्डिंग टू मी इसके अंदर टाइपिंग नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अगर टाइपिंग होती तो फिर डायरेक्टली इसके अंदर मेंशन होता कितनी स्पीड चाहिए, किस तरीके से इसके अंदर टाइपिंग होगी, हिंदी होगी, इंग्लिश होगी, ये चीज़ें इसके अंदर मेंशन की जानी चाहिए थी। तो मेरे अकॉर्डिंग इसके अंदर टाइपिंग नहीं होनी चाहिए, बट, अ, देखते हैं कुछ टाइम के बाद क्या नोटिफिकेशन निकलता है आयोग से, तो उसके लिए फिर वीडियो मैं अगली वीडियो अपलोड कर दूंगा अगर कोई नोटिफिकेशन इसके अंदर निकलता है। और डिपार्टमेंट प्रेफरेंस की जो वीडियो है उसके लिए डेटा कलेक्शन मैं कर रहा हूं, तो डेटा जैसी कलेक्ट हो जाएगा फिर उसकी वीडियो मैं आप लोगों को दे दूंगा, ठीक है। तो एक आइडिया मैंने आप लोगों को इसके अंदर दिया है, और इसके अलावा किसी को अगर कोई इसके फर्दर भी अच्छी नॉलेज है या किसी की अच्छी यहाँ पे, अ, you know बहुत सारे टर्म्स होते हैं, तो वो लोग भी यहाँ पे कमेंट बॉक्स में आंसर दे सकते हैं या फिर अपनी राय दे सकते हैं, जिससे बाकी लोगों को भी हेल्प हो जाती है, अ, अपने डिपार्टमेंट या फिर अपनी पोस्ट को चूज करने के लिए। सो गाइज, आज की वीडियो में इतना ही था, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, have a nice day, take care, bye bye.